नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने चैनल गवर्नमेंट जॉब गेट में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूँ जिला कोर्ट की बड़ी भर्ती के बारे में दोस्तों, यानी कि District Court की दोस्तों बड़ी भर्ती होने जा रही है, ग्रुप सी पोस्ट की दोस्तों बड़ी भर्ती होने जा रही है और इस भर्ती का नोटिफिकेशन जारी हो चुका है दोस्तों। यदि आप चाहते हैं कि प्रत्येक सरकारी नौकरी की इन्फॉर्मेशन सबसे पहले आपको प्राप्त हो तो जल्दी से इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ में बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा। इससे आपको फ्री में सरकारी नौकरी की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी और आप इस प्रकार किसी भी रिक्रूटमेंट की इन्फॉर्मेशन मिस नहीं कर पाओगे जो इस चैनल के माध्यम से आपको शेयर की जाती है। दोस्तों, इस चैनल के माध्यम से आपको इंडिया के हर क्षेत्र की सरकारी नौकरी की इन्फॉर्मेशन और अपडेट सबसे पहले दी जाती है। आज की भर्ती के लिए दोस्तों, यदि आप दसवीं पास है तो आप इस भर्ती के लिए अप्लाई कर सकते हैं। आपसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ इस वीडियो को अपने दोस्तों और जानकारों के साथ व्हाट्सअप या फेसबुक के माध्यम से भी जरूर शेयर कीजिएगा। इस भर्ती के लिए दोस्तों आपको ऑनलाइन अप्लाई करना है। भारतीय नागरिक दोस्तों इस भर्ती के लिए अप्लाई कर सकते हैं, यानी कि सिटीजन्स ऑफ इंडिया इस भर्ती के लिए अप्लाई कर सकते हैं। आइए बात कर लेते हैं दोस्तों इस भर्ती से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन के बारे में। तो जी हाँ दोस्तों, जैसे बताया कि भर्ती होने जा रही है जिला कोर्ट में दोस्तों, यानी कि District Court की दोस्तों ये भर्ती है। ग्रुप सी पोस्ट के लिए दोस्तों ये भर्ती होने जा रही है। दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ इस वीडियो को अपने दोस्तों व जानकारों के साथ भी जरूर शेयर कीजिएगा। दोस्तों इस भर्ती के लिए सिटीजन्स ऑफ इंडिया अप्लाई कर सकते हैं। जहाँ तक पोस्ट की बात है तो दोस्तों इसमें भर्ती होने जा रही है पियोन की, ऑर्डरली की, चौकीदार की, स्वीपर की तथा प्रोसेस सर्वर की दोस्तों इसमें भर्ती होने जा रही है। और इस भर्ती के लिए क्वालिफिकेशन होनी चाहिए दसवीं पास। जहाँ तक दोस्तों टोटल वैकेंसीज की बात है तो इसमें बड़ी भर्ती होने जा रही है दोस्तों, इसमें 417 वैकेंसी है दोस्तों। जहाँ तक सैलरी की बात है तो सैलरी आपको बहुत अच्छी मिलेगी, आपको लेवल तीन तथा लेवल चार की सैलरी मिलेगी एज पर रूल्स। फीस की बात करें दोस्तों तो जनरल तथा ओबीसी के लिए पाँच सौ रुपये फीस है। S C S T, P W D, ex serviceman तथा ई डब्ल्यू एस के लिए दोस्तों दो सौ पचास रुपये फीस है। सिलेक्शन प्रोसेस की बात है दोस्तों जहाँ तक तो इसमें ऑब्जेक्टिव एमसीक्यू टेस्ट होगा और इंटरव्यू होगा और इस भर्ती के लिए जैसे बताया कि आपको ऑनलाइन अप्लाई करना है। दोस्तों जहाँ तक आयु सीमा की बात है, एज लिमिट की बात है तो इसमें 18 साल से 27 साल तक एज लिमिट है दोस्तों। इसके लिए क्रूशल डेट है 1 जनवरी 2021, यानी कि 1 जनवरी 2021 के हिसाब से ही आपकी एज की गणना की जाएगी। इसमें दोस्तों जहाँ तक अपर एज रिलैक्सेशन की बात है तो एस सी एस टी को 5 साल का एज रिलैक्सेशन है, ओ बी सी को 3 साल का है तथा पी डब्ल्यू डी को 10 साल का एज रिलैक्सेशन दिया जाएगा दोस्तों। दोस्तों इस भर्ती से रिलेटेड आगे की इन्फॉर्मेशन के लिए मैं आपको ले चलता हूं ऑफिशियल नोटिफिकेशन पे।
तो जी हाँ दोस्तों, ये राज भर्ती का ऑफिशियल नोटिफिकेशन दोस्तों, इससे आप पूरी इन्फॉर्मेशन पढ़ सकते हैं, पूरी टर्म्स एंड कंडीशन पढ़ सकते हैं। दोस्तों, जैसे बताया कि जहाँ तक आयु सीमा की बात है तो कैंडिडेट की एज कम से कम 18 साल होनी चाहिए 18 साल से कम नहीं होनी चाहिए और 27 साल से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। इसके लिए क्रूशियल डेट है एक जनवरी 2021। जहाँ तक दोस्तों अपर एज रिलैक्सेशन की बात है तो जैसे पता है कि एस सी को पाँच साल का है, ओबीसी को तीन साल का, पीडब्ल्यूडी को दस साल का, पीडब्ल्यूडी प्लस ओबीसी को तेरह साल का, पीडब्ल्यूडी प्लस एससी को पंद्रह साल का और एक्स सर्विसमैन को दोस्तों तीन साल का एज रिलैक्सेशन दिया जाएगा। इससे रिलेटेड रूल्स दोस्तों आप पॉइंट नंबर बारह ए से पढ़ सकते हैं। दोस्तों इस भर्ती में जहाँ तक फीस की बात है तो अनरिजर्व तथा ओबीसी के लिए दोस्तों पाँच सौ रुपये फीस है और S C S T, P W D, E W S तथा एक्स सर्विसमैन के लिए दोस्तों दो सौ पचास रुपये फीस है। दोस्तों इसका डिटेल आप पॉइंट नंबर छः से पढ़ लीजिएगा। दोस्तों इस भर्ती में जहाँ तक एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात है पोजीशन वाइज तो दोस्तों इसका डिटेल इस प्रकार से है। पियोन की पोस्ट के लिए, ऑर्डरली की पोस्ट के लिए, डाक पियोन की पोस्ट के लिए, चौकीदार की पोस्ट के लिए, स्वीपर यानी कि सफाई कर्मचारी की पोस्ट के लिए दोस्तों आपका जाता है सिलेक्शन प्रोसेस की बात है तो इसमें ऑब्जेक्टिव एमसीक्यू टेस्ट होगा तथा इंटरव्यू होगा दोस्तों। और जहाँ तक इन पोस्ट के लिए दोस्तों क्वालिफिकेशन की बात है तो कैंडिडेट दसवीं पास होना चाहिए या कैंडिडेट के पास इसके बराबर की क्वालिफिकेशन होनी चाहिए। दोस्तों जहाँ तक प्रोसेस सर्वर की पोस्ट की बात है तो इसमें भी सेम पैटर्न है दोस्तों एग्जामिनेशन का, यानी कि आपका ऑब्जेक्टिव एमसीक्यू टेस्ट होगा और ड्राइविंग टेस्ट होगा दोस्तों और इंटरव्यू होगा दोस्तों। जहाँ तक क्वालिफिकेशन की बात है तो कैंडिडेट दसवीं पास होना चाहिए या दोस्तों इसके बराबर की क्वालिफिकेशन होनी चाहिए कैंडिडेट के पास या हायर सेकेंडरी पास होना चाहिए। साथ ही साथ दोस्तों आपके पास ड्राइविंग लाइसेंस होना चाहिए लाइट लाइट मोटर व्हीकल का, और दो साल का दोस्तों आपके पास ड्राइविंग एक्सपीरियंस होना चाहिए दोस्तों बिना किसी दाग धब्बे का, यानी कि अनब्लेमिश्ड ड्राइविंग एक्सपीरियंस होना चाहिए। दोस्तों इस भर्ती का लोकेशन दिल्ली है और इस भर्ती के लिए दोस्तों आप 7 फरवरी 2021 से अप्लाई कर सकते हैं और इसके लास्ट डेट है 21 फरवरी 2021। दोस्तों जहाँ तक वेबसाइट की बात है तो इस भर्ती के लिए दोस्तों वेबसाइट है H T T P S colon slash slash Delhi courts dot N I C dot in पर जाके दोस्तों आप इस भर्ती का डिटेल इन्फॉर्मेशन पढ़ सकते हैं। और दोस्तों इस भर्ती के नोटिफिकेशन का लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन पार्ट में भी दे, दे, दे रखा दोस्तों, आप लिंक वहां से ओपन करके पूरी टर्म्स एंड कंडीशन पढ़ सकते हैं। तो दोस्तों ये था शॉर्ट डिटेल इस भर्ती का। और इन केस दोस्तों आप इस भर्ती में इंटरेस्टेड है और अप्लाई करना चाहते हैं तो इसकी जनरल कंडीशन और एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया को ध्यानपूर्वक पढ़ने के बाद और समझने के बाद ये अप्लाई कीजिएगा। आपसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ इस वीडियो को अपने दोस्तों और जानकारों के साथ भी जरूर शेयर कीजिएगा। यदि आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को भी जरूर प्रेस कर लीजिएगा ताकि सरकारी नौकरी की इन्फॉर्मेशन और अपडेट सबसे पहले आपको प्राप्त हो। दोस्तों आप सभी को बहुत बहुत शुभकामनाएं। Thank you so much.